पुराने तरीके की सब्ज़ी खा के अगर हो गए हैं बोर और बच्चे बनाते हैं मुँह तो भाई नई तरीके की सब्ज़ी बनाते हैं बंद गोभी की, जो सबको पसंद आने वाली है। तो वही सीज़न में मिलने वाली सब्ज़ी का कुछ नए अंदाज़ में आज हम सब्ज़ी बनाएँगे, जो होगी बंद गोभी की। तो देखिए, बच्चों को भी पसंद आएगी, आपको भी पसंद आएगी और हमारी जेब को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि वही गिनी चुनी सब्ज़ियाँ हैं और उससे हमें बिल्कुल बेहतरीन और नई रेसिपी बनानी है। तो अस्सलाम वालेकुम, आज हम अपने JUFI FOOD में बनाने वाले हैं बंद गोभी के कबाब की रेसिपी, जो बहुत ही मज़ेदार है, टेस्टी है और झटपट बन जाने वाली है। तो देखिए, सबसे पहले एक पैन में मैंने ले लिए दो प्याज, आप देख सकते हैं बिल्कुल छोटी छोटी सी प्याज है। दो मोटी वाली मिर्चें ले ली हैं, तीन मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ले ली है, पाँच छः मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली और दो छोटे ही टमाटर ले लिए हैं, क्योंकि मेरी जो बंद गोभी है वो सिर्फ आधी किलो है, तो इसलिए अच्छी खासी ग्रेवी हो जाएगी है, ठीक है ना। अब मैं इसमें ऐड करूँगी, देखिए थोड़ा सा एक इंच का अदरक का टुकड़ा, जिसको मैंने चार टुकड़ों में पील कर लिया, छील लिया है, और डालूँगी मैं इसमें पानी। तो देखिए मेरा पानी गर्म था, आप नॉर्मल भी ले सकते हैं। बस अब इसकी जला देंगे गैस और इसमें डालूँगी थोड़ा सा मैं टेस्ट के लिए नमक डाल दूंगी मैं, और इसमें डालूंगी कुछ मसाले, थोड़े से गरम मसाले ऐड करूंगी, कुछ ऐड नहीं करूंगी। तो चार पांच डालूंगी मैं इसमें। ये देखिए आठ दस काली मिर्च ऐड कर दिए, और खाने का जो चम्मच होता है ना वो ज़ीरा ऐड कर देंगे, आधा चम्मच। ये देखिए खाने का चम्मच मैंने ज़ीरा ऐड किया, और थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया, ताकि हमारी सब्जियाँ जो झटपट से गल जाए, ठीक है ना। अब इसको ढक देंगे, इतना पकाएंगे कि हमारी प्याज टमाटर काफ़ी अच्छे से गल जाए, और उसके बाद आपसे मिलते हैं। तो देखिए सारी ग्रे जो जितनी भी वेजिटेबल्स मैंने इसमें ऐड की थी ना, सारी अच्छे से गल चुकी हैं। देखिए अब इसका जो छिक्कल है ना टमाटर का, इसको हटा लेंगे, और जो मिर्ची के डंठल है इसको भी हटा ले हटा लेंगे, और पानी थोड़ा सा छोड़कर ना सारी जो अपनी जो सब्जियां उसको फाइन पेस्ट बना लेंगे, बिल्कुल प्योरे बना लेंगे, और जो पानी बचेगा वो अपनी ग्रेवी में यूज़ कर लेंगे हम, ठीक है ना। अब चलिए भाई बंद गोभी जो हमारा आज का हीरो है वो लेके आते हैं। तो देखिए ये बंद गोभी का एक फूल है जो तकरीबन आधा किलो का है। तो मैं जितने भी इसके एक्स्ट्रा और बेकार पत्ते हैं वो निकाल देती हूँ, और देखिए और इसको मैं वॉश करके ले आई हूँ अब, ठीक है ना। अब देखिए इस तरीके से पहले हम इसकी जो पीछे की टेल है इसको काट देते हैं और इस तरीके से चार टुकड़े कर लेंगे। देखिए इस तरीके से चार टुकड़े कर लिए मैंने बंद गोभी के, और इतनी मज़े की ये रेसिपी बनेगी, आप खाएंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा या किसी को कि ये हम बंद गोभी की रेसिपी खा रहे हैं। तो देखिए ग्रेट कर रही हूँ मैं इसे, कद्दूकस से घिस रही हूँ। तो जो ये चौड़ा वाला हिस्सा आप देख सकते हैं इधर है, तो मैं पतले वाले से इसे ग्रेट कर रही हूँ, ठीक है ना। एक बहुत बारीक वाला होता है, जो बीच वाला होता है ना, उससे हम इसको ग्रेट कर लेंगे, ठीक है। तो बढ़िया तरीके से पूरी की पूरी बंद गोभी को माशाल्लाह इसी तरीके से ग्रेट कर लेंगे और उसके बाद मिलते हैं। तो देखिए सारी की सारी बंद गोभी माशाल्लाह से हो गई है, घिस गई है। और अब इसको हमें क्या करना, सारी इकट्ठी करके अब हमें इसमें से जितना भी जो सब्ज़ी का अपना पानी है ना वो निकाल देना है हमें। तो हम कैसे निकालेंगे, आप चाहें तो इस तरीके से मुट्ठी बना बना के भी पानी से निचोड़ सकते हैं, लेकिन सबसे आसान काम और जल्दी का काम, कोई भी रोटी का रुमाल ले लें या किचन टावल ले लें, उस पर ये देखिए इस तरीके से सारी अपनी बंद गोभी पलट लें। तो देखिए ये किस चीज़ के काम आता है, आप अगर मंचूरियन भी बना रहे हैं या फिर कोई भी ऐसी चीज़ बना रहे हैं जिसे आपको मोमोज़ वगैरह बना रहे हैं, फीलिंग में आपको पानी नहीं चाहिए, तो आप इस तरीके से जो है वो पानी को निचोड़ सकते हैं। तो देखिए मैं सारा का सारा पानी इस तरीके से निचोड़ूँगी। तो देखिए पहले मैंने हाथ से निचोड़ा था तो उससे काफ़ी टाइम लग जाता है। आप कपड़े से निचोड़ेंगे तो झटपट से ये देखिए सारा पानी निचोड़ जाएगा। ये देखिए जितना भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना हमारी बंद गोभी में, हम सारा का सारा इस तरीके से घुमा घुमा के सारा पानी निकाल लेंगे। ये देखिए तो मैंने सारा पानी निचोड़ लिया और सारी ये ड्राई गोभी हमारी आ गई है। तो पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब इसमें देखिए थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाल दिया, वन फोर्थ टेबल स्पून जो हमारा खाने का चम्मच होता है ना वो वाला मैंने ऐड किया। हाफ हाफ ही चम्मच हम डाल देंगे इसमें धनिया पाउडर। और अब इसमें डालूँगी कलर के लिए वन फोर्थ चम्मच हल्दी डाल दूँगी, ठीक है ना। अब देखिए लाल मिर्च का मेरा पेस्ट है, घर की पिसी हुई लाल मिर्च है, आप चाहें तो मिर्ची का पाउडर ऐड कर सकते हैं, मेरे पास थी तो मैंने डाल दी, ऐसा कोई इशू नहीं है, ठीक है ना। हो तो डाल दें वरना पिसा हुआ डाल दें, ठीक है ना। अब मैं देखिए इसमें दो चम्मच भर कर, देख रहे हैं आप कितना भर भर कर बेसन ऐड किया, दो चम्मच भर भर कर बेसन ऐड करना है हमें, इसमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है। ज़्यादा बेसन ऐड करेंगे तो आपके जो कबाब है वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। और नमक डाल दिया हमने थोड़ा सा या फिर जायके के हिसाब से, ठीक है। अब देखिए इसको अच्छे से मसलेंगे। देखिए कितनी ड्राई मेरी गोभी आप देख सकते हो, तो आपको भी इतना ही ड्राई कर आ, ये बनानी है गोभी। तो देखिए इस तरीके से जब मैं इसको मसल रही हूँ ना, आप भी मसलेंगे तो आपको लगेगा अरे ये तो बहुत सूखी है तो मिल ही नहीं रहा, लेकिन ये दो टेबल स्पून बेसन में और इतनी ड्राई गोभी में काफ़ी अच्छे से मिल जाएगा, क्योंकि जब हम इस जब मसालों के साथ ये गोभी अच्छे से मिलती है ना तो ये अपना पानी छोड़ देती है, ये सब्जियों की खासियत होती है। तो देखिए बढ़िया तरीके से हम इसको मिला लेंगे, थोड़ी देर में खुद से पानी छोड़ देगी और अच्छे से बाइंड हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से माशाल्लाह से मिल चुकी है। अब देखिए अब आपको शेप देनी है, आप चाहें तो ओरल दे दें, गोल दे दें। तो मैं तो देखिए चपटी जो होते हैं ना, शामी कबाब होते हैं या फिर टिक्की होती है आलू की, इस तरीके की शेप दूँगी। तो देखिए मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा था तो इसको मोटा नहीं करना है। इसके देखिए कुछ रूल है बनाने के, तभी आपकी सब्ज़ी जो है परफेक्ट बनेगी। पहले तो ये ज़्यादा मोटे नहीं होने चाहिए। दूसरी बात, आप इसको बनाकर छोड़ेंगे नहीं, फ़ौरन ही इसमें बेसन मिलाएं, फ़ौरन ही इसके कबाब बनाएं और फ़ौरन ही तल लें, ठीक है। चाहे ग्रेवी बना के बाद में आप इसको ऐड करें, बट आप लेकिन जब आप इसमें बेसन मिला दें, मसाले मिला दें, तो फ़ौरन से कबाब बनाएं और फ़ौरन से फ्राई कर लें, वरना तो ये पतले हो जाएंगे, आपसे संभल नहीं पाएंगे और कबाब बेकार हो जाएंगे, आपकी इस मेहनत और सब्ज़ी दोनों ख़राब हो जाएगी, ठीक है, समझ गए। तो देखिए इस तरीके से हम शेप देते हुए सारे के सारे कबाब बना लेते हैं, ठीक है। तो देखिए कबाब हमारे सारे बन चुके हैं। एक पैन में मैंने तेल अच्छे से गर्म कर लिया है, तो आप देख सकते हैं डीप फ्राई मैं इसको नहीं कर रही हूँ, शैलो फ्राई कर रही हूँ। तो बस सारे के सारे कबाब जितने भी मेरे बने हुए हैं वो सारे के सारे ऐड कर दूँगी। तो देखिए आधे किलो में सिर्फ इतने ही बने हैं जितने थे। मुझे डाउट था कहीं सब्ज़ी कम ना पड़ जाए, भाई इतनी मज़े की सब्ज़ी बनी है तो कहीं कम ना पड़ जाए, लेकिन आज ज़ैद ने पहले ही रोटी खा ली थी तो बच गई सब्ज़ी, माशाल्लाह कम नहीं पड़ी हमारी सब्ज़ी। तो देखिए अभी हमें इसे बिल्कुल भी नहीं छेड़ना जब तक से ये नीचे कलर ना ले आए, ठीक है। तो देखिए बहुत ही आराम के साथ एक छोटे से स्पून से मैं इसको पलट कर देखूंगी और देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत सा कलर आया हमारे कबाब का। अब कौन कहेगा भाई ये बंद गोभी के कबाब है। तो देखिए बेहतरीन और मज़ेदार जायके वाले कबाब हैं, बेहतरीन से। और देखिए जेब पॉकेट मनी पे भी बहुत ही ज़्यादा हल्के हैं, ज़्यादा भारी नहीं है भाई, सस्ते में काम बन जाएगा। <laughs> तो देखिए बढ़िया तरीके से फ्राई होने के बाद दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई करें ताकि अच्छे से अंदर तक पक जाएं, कच्चे ना रहें, ठीक है ना। तो बढ़िया तरीके से मैं इनको पका के निकाल लूँगी। तो देखिए एक एक कर कर इस तरीके से बहुत ही आराम के साथ अपने कबाब को निकाल लेंगे। गैस इस टाइम पे देखिए ये भी ध्यान देने का टाइम है, गैस या तो बंद कर दें या फिर कम कर लें। उसके बाद जो हमारे प्याज और टमाटर की जो ग्रेवी हमने शुरू में उबाली थी ना, बिना वीडियो के स्किप करे हुए देखना वरना स्टेप मिस कर देंगे तो कबाब की जो नकली कबाब है ना, जो वेजिटेरियन <laughs> कबाब है, उसकी रेसिपी गड़बड़ हो जाएगी आपकी। तो ध्यान से वीडियो को ज़रूर देखना। तो देखिए जो हमने प्याज टमाटर की ग्रेवी बनाई थी उसको डाल दिए, उसको खंगाल के भी जार को डाल दिया। अब डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, हाफ टी टी स्पून। आप देख सकते हैं जो ये जो चम्मच है ना, ये मसालों में जो होते हैं ना वो वाले चम्मच है, ठीक है। एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। अब आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास उस टाइम पर कश्मीरी मिर्च नहीं थी लाल, ठीक है ना। मैंने आधा चम्मच जायके के हिसाब से नमक ऐड कर दिया क्योंकि पहले भी मैंने नमक ऐड किया था। मिर्ची जो अगर आपके पास वो ना हो कश्मीरी लाल मिर्च तो कोई बात नहीं, आप इस टाइम पे एक चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर दें। मैंने यहाँ इसलिए ऐड नहीं किया क्योंकि मैंने कश्मीरी लाल मिर्च टमाटर के साथ उबाल ली थी। समझ में आ गई बात। तो देखिए अब इसको इतना भूनेंगे कि हमारा मसाला बढ़िया तरीके से भुन जाए। तो मैंने बीच बीच में भी चलाकर भून लिया था मसाला और देखिए माशाल्लाह कितनी बेहतरीन सी खुशबू और मसाला हमारा पूरी तरीके से भुन चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे हम पानी ग्रेवी के लिए। देखिए आप चाहें तो इसे भुना हुआ कौरमे की तरह बना सकते हैं, लेकिन इसको थोड़ी सी ढीली ग्रेवी में ही मज़ा आता है, ठीक है ना, क्योंकि अभी हम कबाब डालेंगे तो वो भी ये जो मसाला है ना इसकी ग्रेवी को पियेंगे। तो मैं पूरा भरकर एक ग्लास भरकर बड़ा वाला भरकर मैं इसमें पानी ऐड करी, क्योंकि जो हम इसको खाएंगे वो चावल के साथ खाएंगे तो हमें तो ग्रेवी की ज़रूरत पड़ेगी। तो एक ग्लास भरकर पानी ऐड कर दिया। ये देखिए कितना बड़ा अच्छा खासा मग है, ये पूरा ऐड कर देंगे और इसको पकने देंगे। एक उबाल आने के बाद तीन से चार मिनट इस पानी को पकने देंगे ताकि अच्छी सी खुशबू और मसालों के साथ हमारा पानी रच बच जाए, ठीक है। इसको ढक दूंगी और उसके बाद दो से तीन मिनट बाद आपसे मिलते हैं। तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, माशाल्लाह ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें डालेंगे हमारे कबाब जो बहुत ही आसानी से ज़बरदस्त बने हैं और इसमें फटाफट से एक एक करके ऐड कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए बढ़िया तरीके से कितने शानदार बने इस टाइम पे लग रहे हैं ना शामी कबाब की हम रेसिपी कोई बना रहे हैं। तो देखिए फटाफट से हमने डाल दिया है इसमें। देखिए आप इसको भून के आप बिल्कुल ड्राई कर सकते हैं, बट मैं ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, सिर्फ थोड़ा सा हरा धनिया डालकर इसको ढक दूंगी। सिर्फ दो मिनट के लिए दम करेंगे, उसके बाद मिलते हैं भाई दो मिनट बाद। तो इतनी लजीज ये रेसिपी है ना, मैं आपको क्या बताऊं, आप ज़रूर बनाइए, आज ही लेके आइए और आज ही बंद गोभी के कबाब बनाइए और मुझे कमेंट में बताइए भाई कैसी हमारी सब्ज़ी बनी है। तो देखिए भाई कितना शानदार सालन सालन बना है, आप देख सकते हैं। तो फटाफट से इसको हम सर्व कर लेते हैं थोड़ी देर बाद। तो देखिए सब्ज़ी जो है ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है, इसका टेक्सचर एकदम देख रहे हैं आप कितना बढ़िया सा इसका टेक्सचर आ रखा है। ये देखिए कितनी खूबसूरत हमारी एकदम सॉफ्ट हमारे कबाब बने हैं, ग्रेवी एकदम स्मूथ है और खाने में तो बस मैं आपको क्या बताऊं भाई, कम बजट में एकदम लाजवाब सब्ज़ी है। रोटी के साथ खा लें, पराठों के साथ खा लें, चावल के साथ खा लें, हर किसी के साथ इसका कॉम्बिनेशन इस बहुत ही लाजवाब है, बढ़िया है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।